शहर के टीपू सुल्तान चौक के नूरी महबूबिया जामा मस्जिद में मुस्लिम समाज के सदस्यों के साथ बैठक आयोजित की गई थी। इस बैठक में ताजबाग ट्रस्ट के ट्रस्टी प्यारे खान ने मुस्लिम समाज के सवालों को नितिन गडकरी द्वारा न्याय देने की बात की है। देश की आज़ादी को 75 साल पूरे हुए हैं। पिछली सरकारों ने मुस्लिम सरकार का सिर्फ उपयोग किया है। समाज के कई सवाल हैं। शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे मुद्दों पर अभी तक ध्यान नहीं दिया गया। वहीं हॉस्पिटल और शिक्षा संस्थान पर भी समाज के सवालों को न्याय नहीं मिला है। ऐसे में नितिन गडकरी की मदद से मुस्लिम समाज के सवालों को न्याय देने की बात बड़े ताजबाग कमेटी के ट्रस्टी प्यारे खान ने की है।
बस देखिए, मुसलमानों के बहुत छोटे छोटे मुद्दे हैं इनके कई सालों से, कई कई सालों से इनके जो मुद्दे पेंडिंग थे और मुद्दे बहुत बड़े हैं, क्योंकि क्या है कि कांग्रेस के जितने भी लीडर है उनको इनके बारे में कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, उनके कानों पे कोई जू ही नहीं रेंगती, क्योंकि उनको पता है कि हमारी जो शुरुआत है वो शुरू होती डेढ़ से दो लाख से, तो वो उनका जो घमंड है वो मेरे को तोड़ना है कि मेरा समाज इतना सादा नहीं है भाई कि जिनका तुम सोचते हो जिनका काम नहीं करेंगे और वो समाज तुमको वोट देता रहेगा। तो इस बार समाज ने पूरा तरीके से ठान लिया है कि इस बार उनको सबक सिखा के रहेंगे और मेरा समाज पूरे तरीके से गडकरी साहब के साथ है। देखिए, गडकरी साहब बहुत ऊपर, पार्टी से बहुत ऊपर उठ के है और एक इंसानियत के लिए काम करते हैं, तो उनके पास धर्म, जात, ये वो कोई कुछ नहीं। ये तकरीबन तेरह साल से यहाँ पानी भर रहे थे, शायद इन्होंने बताया कि नितिन राउत जी की तरफ तेरह साल से पानी भर रहे थे, लेकिन काम नहीं हुआ। मेरे पास है उनका काम पाँच मिनट में मैंने करवा दिया। तो बहुत सारे मुद्दे जो ऐसे सुलझने लायक है, लेकिन हमारे समाज को समय देगा कौन, सबसे बड़ी बात ये है। ये हंड्रेड पिछले सत्तर सालों से अगर आप मुस्लिमों को देखो, इस देश की आज़ादी में मुसलमानों ने कंधे से कंधा लगा के आज़ादी की लड़ाई को लड़ा है। बीजेपी को आप गाली देते हो तो बीजेपी तो अभी 2014 के बाद आई, 2014 के पहले के जो हालात है, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट है, ये है वो है, वो क्या है। देखिए कैसा है, मैंने nagpur के जितने भी बड़े लोग हैं उनसे आह्वान किया है कि आप मेरे समाज को जहाँ ज़्यादा मिलता है, चाहे वो कांग्रेस हो, बीजेपी हो, राका हो, शिवसेना हो, आप मेरे को बताओ, मैं वहाँ बटन दबाने को तैयार हूँ, लेकिन मेरी शर्त एक ही है कि मेरे समाज को आप क्या देने वाले हो। जो मेरे समाज को देगा मैं उसके साथ जाऊंगा। आज मेरे को मुसलमानों के किए हुए पचास सौ करोड़ के काम बता, बता दे इतने सालों में है भाइयों के nagpur में सौ करोड़ के मुसलमानों के काम किए हुए।
नहीं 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 है भाई, नहीं है, नहीं है।
मैंने ताजबाग में उससे ज़्यादा के काम ला दिए और बाकी काम कर रहा हूँ। कब्रिस्तान की किसी को जगह दिलवा रहा हूँ, कोई मस्जिद टूटने से बचा रहा हूँ, कोई मदरसे की जगह दिलवा रहा हूँ, कोई लाइब्रेरी बना रहा हूँ, ऐसे बहुत सारे काम करवा रहा हूँ, जबकि मैं कोई पॉलिटिकल व्यक्ति नहीं हूँ। सिर्फ हम अच्छे लोगों से जुड़े हुए हैं, समझे क्या? अच्छे लोगों जिनकी सोच है कि देश का विकास करना, वो हमको पैसे देते हैं, हमारे साथ तो जातिवाद नहीं करते।
तो हमने वोट देते वक्त जातिवाद के बारे में क्यों सोचना कि वो बीजेपी है या कांग्रेस है? इतना पैसा मेरे को नहीं लगता कि मुसलमानों को इससे पहले कभी मिला।
मांगे ही नहीं है मुसलमानों ने आज तक के।
मांगे नहीं, क्योंकि मांगने वाला पैदा नहीं हुआ ना।
पैदा ही नहीं हुआ था।
अब मैं ये टीम nagpur से फ़ौज खड़ी कर रहा हूँ, बड़े बड़े मुस्लिमों को साथ में ले रहा हूँ, जो nagpur के नामी गिरामी मुस्लिम है, उनको जोड़ के हम समाज के लिए, चाहे कोई भी पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, शिवसेना हो, बीएसपी हो, राका हो, हम बोलेंगे हमारे समाज का विकास क्या, सबकी एक ही आवाज़ रहेंगी। क्या समाज का विकास, क्या हमारे बच्चों को खेल के मैदान की ज़रूरत नहीं, हमारे बच्चों को हॉस्पिटल की ज़रूरत नहीं, हमारे बच्चों को क्या कॉलेज की ज़रूरत नहीं, हमारे बच्चों को एजुकेशन की ज़रूरत नहीं, हमारे बच्चों ने क्या, गडकरी साहब खुलेआम इंटरव्यू में बोलते हैं कि तुम्हारे बच्चों ने क्या ऑटो चलाना चाहिए, साइकिल रिक्शा चलाना चाहिए, गैरेज चलाना चाहिए, चाय की टपरी चलाना चाहिए, पान का ठेला चलाना चाहिए। nagpur में गडकरी साहब एक ऐसे व्यक्ति है जिन्होंने अपना मिला हुआ कॉलेज अंजुमन इस्लाम जो मुसलमानों को दिया है, नहीं तो और कांग्रेस के नेता है उनके देख लो आप, छप्पनों कॉलेज उनके खुद के है, या तो गडकरी साहब का एक आधी कॉलेज बता दो मेरे को। तो बहुत गहराई से सोचने की ज़रूरत है। अब इनको जितने भी जो सोचते थे कि मेरे समाज के जो वोट है वो इनके जेब में पड़े हैं, तो अब उनको जेब का पता चलेगा, वो जेब कैसी फटती वो उनको पता चलेगा। सिर्फ सिर्फ वो को किसी भी पार्टी का रहे, जो मुसलमान के विकास की बात करेगा मुस्लिम उसी के साथ जाएगा। वो हमको बहुत उन्होंने लड़ा दिए, समझा दिए कि इस्लाम खतरे में है, उन्होंने ऐसा किया, उन्होंने वो हमको कुछ नहीं, अब हमको सिर्फ और सिर्फ अपना विकास चाहिए। वो बात करते थ्री सेवेंटी की, अभी जाके देखो कश्मीर में मुसलमान कितने, मैं कश्मीर जाके आया हूँ, थ्री सेवेंटी के हटने के बाद वहाँ मुसलमानों के हालात सुधर गए। तो ये डरा डरा के जो रखते हैं वो अब उनको बंद करना पड़ेगा। ऐसा हमको यानी कि बता के रख दिया कि आप उनको टच मत करो, उनके पास मत जाओ। तो अब मुसलमान ये सब चीज़ों से बाहर निकल चुका है और उसका आपको परिणाम यहाँ देखने को मिला कितनी संख्या में हमारे नौजवान, हमारे बच्चे यहाँ पे आए अपना समय दे के, जबकि बेचारे सारे के सारे रोज़े थे, रोज़ा था, उसके बाद तरावी पड़े, रोज़ा खोल के अभी उनको सोना है क्योंकि पैटिया में उनको उठना है, लेकिन तब भी समाज का इतना दर्द, इतना समय में से समय निकाल के वो यहाँ है। जय हिंद।
आयोजित बैठक में शामिल मुस्लिम समुदाय के सदस्यों ने कहा है कि कई मुस्लिम भाइयों के मस्जिद, कब्रिस्तान की जगह सरकारी कार्यालयों को लेकर कई अनसुलझी समस्याएं थी, जिसे प्यारे खान के माध्यम से गडकरी ने न्याय देने का काम किया है। इस वक्त उपस्थित सदस्यों ने पिछली सरकारी और वर्तमान सरकार द्वारा समाज के लिए किए गए कामों की भी तुलना की है।
देखिए, समस्याओं का जो मसला है, खासकर मुस्लिम कम्युनिटी की समस्याओं का तो अंबार है। एक हाथ जख्म हो तो आदमी उसकी चर्चा करे। यहाँ तो मुस्लिम कम्युनिटी का ये हाल है कि पूरा का पूरा जिस्म जो है ज़ख्मों से चूर-चूर है। हमारी जो परिस्थिति, सचर कमेटी रिपोर्ट वगैरह वगैरह, इतना वक्त नहीं है बताने के लिए, बद से बदतर हालात हमारे हैं। उसी में से एक मसला हमारी अपनी मस्जिद का है।
यहाँ पे जो है जुमा के दिन मस्जिद ना काफ़ी होती है, मगरिब की नमाज़ों में ना काफ़ी होती है। इसके लिए 20 साल से डॉक्टर नितिन राउत साहब के पीछे हम पानी भर रहे, यहाँ तक के कि हमारी चप्पलें घस गई। वो सिर्फ आश्वासन आश्वासन पे आश्वासन देते रहे। और मुसलमान को जो है, खासकर कांग्रेस, मैं डंके की चोट बोलूँगा क्योंकि मैं 30 साल से समाज सेवा कर रहा हूँ, मुझे मालूम है समाज सेवा करने में कितनी दिक्कतें आती है। मेडिकल का मामला हो, मेवा का मामला हो, कलेक्टर के पास जाने का मामला हो, तो कोई पुरसाने हाल नहीं था, कोई हमारा लीडर नहीं था, कोई हमारी क़यादत करने वाला नहीं था, कोई हमारे लिए बोलने वाला नहीं था, कोई हमारे लिए फ़ोन करने वाला नहीं था। लेकिन अभी कुछ लोगों ने, बेचारे गयासुद्दीन साहब है, वहाँ से देखो तो शमीम एजाज साहब है, अल्लाह उनका भला करे, वो प्यारे खान साहब की मेरे पास में बहुत तारीफ़ करते थे, बहुत अप्रिशिएट इनको करते थे, इनके कामों की सराहना करते थे। मैं सुनता था और सुनकर अनसुनी कर देता था। लेकिन जब मेरे अपने दो चार काम आए और इतने डिफ़िकल्ट काम थे कि वो मेरे अपने खुद समझ में नहीं आ रहा था, मेरी कम्युनिटी के ज़िम्मेदारों के समझ में नहीं आ रहा था कि इन काम को सॉल्व करे तो कैसे करे। मैं प्यारे खान साहब के पास में जाके बैठा, मैंने इनकी एबिलिटी, मैंने इनकी कैपेबिलिटी और इनके अंदर जो कौमियत है और कौम के लिए कुछ करने का जज्बा है, तो वो जो मैंने इनको देखा तो मैं इनसे मुतासिर हुआ। और जो काम मैं लेकर के गया था जो पॉसिबल नहीं थे, लेकिन इस शख्सियत ने पाँच मिनट में उसको पॉसिबल बनाया और मेरे वो काम हो गए। इसलिए उसी वक्त से मैं इनका फ़ैन हो गया, मैं इनसे मुतासिर हो गया। और फिर उसके बाद में मैंने जगह जगह नुक्कड़ सभाएं लेने शुरू की। मेरा अपना जितना ग्रुप था, पिछली मरतबा हमने नाना पटोले के साथ लिए बहुत मेहनत किए थे और निस्वार्थ होकर मेहनत किए थे और उत्तर nagpur से उनको लीड भी मिली थी। लेकिन इस मरतबा मैं नुक्कड़ सभाएं ले रहा हूँ मेरी अपनी टीम के साथ, हाफिज़ अख्तर अशरफी साहब के साथ, और जो है इनके नेतृत्व में प्यारे खान साहब के, इनकी लीडरशिप में। और लोगों को मैं यही समझा रहा हूँ कि अभी तक जो है हमारे पास में एक पुल नहीं था, हमारे पास में एक वास्ता नहीं था, हम गडकरी साहब के पास में डायरेक्ट पहुंच नहीं सकते थे, जबकि गडकरी साहब की शख्सियत भी जो है वो जो है उनके अंदर ज़ात पात भेदभाव है नहीं। जो भी उनके पास में जाता है, किसी भी समाज का हो और किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखने वाला हो, गरीब हो अमीर हो, सबकी समस्याओं को सुनते हैं और सबका काम करते हैं और सबके सुख चिंतक है। और ख़ासकर मुसलमानों के एजुकेशन को लेकर वो सुख चिंतक है, तो उससे भी मैं मुतासिर था। और वही जो है सोच मैंने प्यारे खान साहब की देखा। प्यारे खान साहब बिजनेसमैन है, उनको पॉलिटिक्स से कोई मतलब नहीं, लेकिन एक कौमियत इनके अंदर भरी है, कौम की हमदर्दी है कि मेरे कौम की ये जो हालत हुई है, ये हालत से ऊपर मेरी कौम कैसे उठे, मेरे कौम के बच्चे वेल एजुकेटेड कैसे बने, मेरी कौम तरक्की कैसे करे, मेरे कौम के बच्चे इंजीनियर कैसे बने और देश की तामीर और तरक्की और उसकी उन्नति में हिस्सेदार कैसे बने, वो सोच हमने इनके अंदर देखी है। इसलिए हमने निर्णय लिया है कि प्यारे खान साहब के नेतृत्व में, उनकी लीडरशिप में, उनकी सरपरस्ती में हम भी गडकरी साहब को वोट देंगे और अपनी कौम से अपील करेंगे, उनके हाथ जोड़ेंगे कि वो गडकरी साहब को वोट दे।
मुस्लिम समाज के स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर कई सवाल हैं जिन्हें न्याय देने की जरूरत है। अगली सरकार इन सवालों को कैसे न्याय देती है, यह देखना खास होगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ और अजित कुंवर के साथ प्रकाश शंकलवार की रिपोर्ट।